short vowel मतलब जब कोई भी वाउल अकेला आ रहा है किसी वर्ड में या फिर किसी सिलेबल में तो उसका साउंड शॉर्ट होता है। जैसे कि यहाँ हम देखें कि ए का शॉर्ट साउंड ए होता है, ई का शॉर्ट साउंड ए होता है। इसे ए नहीं पढ़ेंगे, इसे ए पढ़ेंगे। जल्दी से बोलना है ए, और माउथ पूरा ओपन नहीं करना है, इस तरह से वाइड माउथ खोलना है ए। आई का शॉर्ट साउंड ई, ये ई नहीं है, शॉर्ट साउंड ई। जैसे हम हिंदी में छोटी ई पढ़ते हैं या छोटी ई की मात्रा पढ़ते हैं वो। ओ का साउंड अ, अ का शॉर्ट साउंड अ, ये ओ नहीं है, ये अ है, अ बोलना है, ओ नहीं बोलना है। इस तरह माउथ को आपको राउंड नहीं करना है, ओ अ बोलना है, like octopus, orange. Then U का शॉर्ट साउंड अ होता है। इसमें काफ़ी कंफ्यूजन होता है कि इसको यू पढ़ें, ऊ पढ़ें या अ पढ़ें। तो यहाँ हम समझेंगे कि पहले इसका शॉर्ट साउंड ही हमें सीखना है, या फिर बच्चों को अगर आप सिखा रहे हैं तो बच्चों को भी यू का शॉर्ट साउंड पहले अ ही सिखाना है। इनके कुछ एग्जाम्पल वर्ड्स देख लेते हैं, जैसे कि क एट अ कैट। ये CVC words जो होते हैं या फिर CVCC words जो होते हैं उसमें वॉवल के साउंड मोस्टली शॉर्ट होते हैं। मोस्ट ऑफ द प्लेसेस पे वॉवल के sound C V C and C V C C words में शॉर्ट साउंड्स ही होते हैं। CVC मतलब C consonant, V vowel and C consonant, and CVCC मतलब C consonant, V vowel, C consonant and again C consonant. So यहाँ पर आप देखेंगे कि जितने भी वर्ड्स हैं ये सारे वर्ड्स 3 लेटर वर्ड्स हैं एंड CVC words हैं, और ये 4 लेटर वर्ड्स हैं, CVCC words हैं। इन सारे जगह पर वाउल का जो साउंड है वो शॉर्ट साउंड आ रहा है, जैसे क एट कैट, स एट सेट, स इ ट सिट एंड न अ ट नट, न अ ट नॉट. इसी तरह CVCC में स एंड सैंड, म ए एंड मेंड, प इ ंक पिंक, फ अ ंड फंड, फ अ ंड फॉन्ड। तो इस तरह हमने देखा कि जब CVC या फिर CVCC words होते हैं तो वहाँ वाउल का साउंड शॉर्ट होता है।